तो ये गाइस, फाइनली फोन पे ने भी रेंट पेमेंट सिस्टम लाँच कर दिया है, कहने एक मतलब ये है कि अब आप अपने क्रेडिट कार्ड के लिमिट को बैंक में टांसफर कर सकते हैं, एक नॉर्मल सा चार्ज देकर फोन पे रेंट पेमेंट सिस्टम के साथ, इस वी यहाँ पे, मोबायर रिचाज वाला जो सेक्षन है, उसके नीचे में ही रेंट पेमेंट लिखा मिलेगा, उपर में न्यू लिखा है, यानि कि न्यूली लॉंच किया गया है, अब बहु सारे लोग कमेंट करेंगे कि भाई, अभी हमें ये आप्शन कहीं भी नहीं दिख र करना है कि आपका फोन पे अप हमेशा लेटेस वर्जन में अपडेट होना चाहिए, आप अप अपडेट करेंगे, उसके बाद ही ये ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो मैंने सारा डाउट किलियर कर दिया है, तो जस्ट आप रेंट पेमेंट वाले सिस्टम में क्लिक करते ह है, तो ये जस्ट एकदम पेटियम रेंट जो है, फ्रिचाज रेंट पेमेंट है, क्रेट रेंट पेमेंट है, सेम वही प्रोसेस में वर्क करेगा, मैंने सारा आपको वीडियो आल्रेडी बना के दिया है, यहाँ पोला चारा रेंट पेमेंट मेड इजी ऑन फोन पे, तो जस्ट आप यहाँ पे Terms and Condition Accept करेगा, और Get Started में क्लिक करेंगे, उसके बाद आपको बेसिक सा डिटेल डालना पड़ेगा, जिसमें क्या है, कि जिसको भी आपको रेंट पे करना है, जिस भी अकॉंट पे रेंट पे करना है, अब्यसी बात है, अपना खुद का नहीं डाल जाएगा, किसी दूसरे कहीं डालिएगा, तो Rent का Amount आपको लिखना होगा, और Property Name, कुछ भी यहाँ पे नाम डाल सकते हैं, प्रोपेटी का, उसके बाद Save as Home या Office करके आप सेलेट करेंगे, तो यह एक बेसिक सा डिटेल है, फिलप आप कर लेंगे, तो डिटेल हमने फिलप कर दिया है, जस्ट में Continue में क्लिक करता हूँ, अगले Option में आपको मिलेगा, लैंडलोट का नाम डालने, तो इसमें आप Make Sure करिएगा, कि जिस भी Bank Account में आप पैसा भेज रहे, Rent Payment के द्वारा, तो उस Bank Account में जो Person का नाम है, वही नाम आपको यहाँ पे फिलप करना है, नाम अलग आपको नहीं डालना है, ठीक है, उसके बाद फिर Mobile Phone Number डालना है, तो यह Optional है डाल भी सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अब Option मिलेगा, कि आपको Bank Account में ट्रांसफर करना है उनका, या Add a UPI ID, UPI ID से भी ट्रांसफर हो जाएगा, तो जस्ट Add a Bank Account में क्लिक करे तो आप यहाँ पे Add Beneficiary में, आप यहाँ पे कुछ भी Bank Account अपना जो भी होगा, सलेट कर लिजेगा, उसके बाद UPI में भेजना है, तो UPI आप सलेट कर सकते हैं, तो चलिए मैं थोड़ा Details फिल अप करके, अगला Option आपको दिखाता हूं, तो Details मैंने फिल अप कर दिया है, ना तो जस्ट आप उपर वाले Option में क्लिक करके, Proceed to Payment में क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि कितना Charge लगेगा आखिरकार Transfer करने में, मैं सारा एकदम डिटेल में आपको समझा देता हूं, ताकि कोई भी आपको डाट यहाँ पे नहीं रहे हैं, तो थोड मैं क्रेडिट कार्ट से सेलेक्ट करता हूं, तो यहाँ पे मातर 13 रुपया मेरे को देना पड़ेगा, और GST के साथ देना पड़ेगा, तो क्रेडिट कार्ट से ट्रांसफर में 1.3% का सम्थिंग चार्ज लगा with GST, तब आप लोग कमेंट करें कि डेबिट कार्ट से 75 रु जैसा कौन सा बेनफिट है जो आपको यहाँ पे मिलने वाला है, तो अभी अगर मैं 10,000 को ट्रांसफर करूंगा, तो अभी भी डेबिट कार्ट मुझे 75 रुपीज प्लस GST पे ही मिल रहा, यानि कि डेबिट कार्ट से ट्रांसफर करने में 75 रुपीज प्लस GST देना लेकिन अगर हम लोग जहाँ क्रेडिट कार्ट सेलेट कर लेते हैं, तो आपको पूरे अमाउंट पे 1.3% का चार्ज विट GST हाँ पे देना पड़ेगा, तो देखिए यहाँ पे क्रेडिट कार्ड में सम्थिंग 10,000 ट्रांसफर करने का 130 रुपीया प्लस GST देना पड़े यानि कि 1.3% का चार्ज विट GST यहाँ पे लग गया, तो यह डिफरेंस है, अगर डेबिट कार्ड से तो अब इससे बात है कोई भी नहीं करेगा, तो डेबिट कार्ड में कोई भी अमाउंट सेंड करिए, यानि पेमेंट करिए तो 75 रुपीस प्लस GST ही देना है, लेकिन जहां आप क्रेडिट कार्ड सेलेक्ट करते हैं, तो आपको 1.3% प्लस GST यहाँ पे देना पड़ेगा, तो यह मैं आपको एक्जामपल के साथ दिखा दिया, जस्ट आप क्रेडिट कार्ड का नंबर डालेंगे, में एक रेंट पे क्लिक करेंगे, तो डिरेक्ली जो है देखें, यहाँ पे मैंने अमांट इंक्रीज कर दिया है, पचास जार जैसे मैंने लिखा, तो अभी जो है, देखें, कन्विनियंस चार्ज भी 1.3% की साब से बढ़े गया है, चेसो पचास उर्पया देना पड़ेगा, विट GST यहाँ पे देना पड़ेगा, लेकिन बिट कार्ड से भी ट्रांसफर करने में, यानि कि पेमेंट करने में, चार्ज इंक्रीज हो जाएगा, तो most probably आप बस दिमाग में यह रखना, कि फोन पे से अगर रेंट के जरी आप करदे कार्ड के बैलेंस को बैंक में ट्रांसफर कर रहे है, तो आपको 1.3% का चार्ज व तो comment करके आप लोग बताई कि phone pay के तरफ से option आपको कैसा लगा, क्या आप transfer करेंगे या नहीं करेंगे, या आपके पास कोई और अच्छा method है, credit card के limit को bank में transfer करनेगा, तो comment करके ज़रूर बताईगा, तो यह थी है आज की वीडियो, वीडियो helpful लगा, प्लीज वीडियो को लाइक करिए, इसी तरिके ज़रूर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को सब्सकाइब कर लिजेगा, कोई डाउट बस ताथ कमेंट कर लिजेगा, और प्रसनल कोई सेस्टन चीए, तो directly हमें इंस्ट्रा मेसेज करिए, वदिन 24 आख कोरेको शल्प कोने कुशिश करूंगा, सुमिलते वड़ा साथ, तब तक लिजय हिंद, जय बारत.